जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, नॉर्मली ज्ञान सर, स्मॉल लेटर में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for exams में। दोस्तों, इस वीडियो हम लोग uttar pradesh special gk देखेंगे और यह वीडियो जो है आपके aagami exam UPSSSC junior assistant, UPPSC ro aro सहित जो है उत्तर प्रदेश के सभी exam के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश का नाम बदलने के बाद उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन थे? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, अकबर अली खान, होरमुसजी फिरोज शाह मोदी, मोतीलाल वोरा या सूरज भान। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, होरमुसजी फिरोज शाह मोदी जो थे यह संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश का नाम बदलने पर जो है उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल थे। और यह नाम कब बदला गया था? तो यह जो है चौबीस जनवरी, 24 जनवरी 1950 में, 1950 में जो है संयुक्त प्रांत से नाम बदलकर जो है इसे उत्तर प्रदेश कर दिया गया। और 24 जनवरी को जो है उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश दिवस जो है वह 24 जनवरी को ही मनाया जाता है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कृषक समृद्धि आयोग की स्थापना किस वर्ष में उत्तर प्रदेश में हुई थी? 2016 में, 2017 में, 2018 में या 2019 में? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, कृषक समृद्धि आयोग की स्थापना जो है वह 2017 में की गई थी। और इस आयोग का जो उद्देश्य था स्थापित करने का वह किसानों की आय को दोगुनी करने का उद्देश्य था। तो इसका बी ऑप्शन जो है वह सही है। उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? चार जिलों के नाम दिए गए हैं, पीलीभीत, श्रावस्ती, सीतापुर, महाराजगंज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सीतापुर जो है वह नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है। उत्तर प्रदेश के कुल सात जिले जो है, सात जिले नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। एक तो आपका पीली, पीलीभीत हो गया, श्रावस्ती, महाराजगंज, लखीमपुर, बहराइच, बलरामपुर और सिद्धार्थनगर, ये सात जिले हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में कौन शामिल नहीं है? मछलियां, सारस, तीर धनुष। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उत्तर प्रदेश का जो राजकीय चिन्ह है उसमें जो है सारस का चिन्ह आपको नहीं मिलेगा। दो मछलियां, एक दो मछलियां मिलेंगी और एक जोड़ी जो है वह तीर धनुष मिलेगा। तो इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, उत्तर प्रदेश के किस जिले की सीमा उत्तराखंड, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश से लगती है? गाजियाबाद की, मेरठ की, बरेली की या सहारनपुर की? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, सहारनपुर जिला जो है, सहारनपुर जिला वो यह उत्तराखंड, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश तीनों राज्यों के साथ जो है सीमा साझा करता है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। क्वेश्चन नंबर छह है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र संबंधित नहीं है? कौन सा जिला जो है बुंदेलखंड क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है, आपको यह बताना है। ललितपुर, हमीरपुर, महोबा या श्रावस्ती। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, श्रावस्ती जिला जो है वह बुंदेलखंड क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। बुंदेलखंड क्षेत्र में जो है कुल सात जिले आते हैं। सात जिले आते हैं झांसी, ललितपुर, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा और चित्र चित्रकूट। ये सात जिले हैं बुंदेलखंड क्षेत्र में। इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। श्रावस्ती बुंदेलखंड क्षेत्र के अंदर अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, उत्तर प्रदेश के किस शहर को ग्रॉस ऑन द ईस्ट के नाम से जाना जाता है? उत्तर प्रदेश के किस शहर को ग्रॉस ऑन द ईस्ट के नाम से जाना जाता है? गोरखपुर, मुरादाबाद, प्रयागराज और कन्नौज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इत्र नगरी कन्नौज जो है यह ग्रॉस ऑन द ईस्ट के नाम से जाना जाता है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी मुख्यतः पाई जाती है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन पढ़ लीजिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी जो है मुख्य रूप से इलाहाबाद, मिर्जापुर, झांसी, सोनभद्र, बांदा, इन जिलों में जो है लाल मिट्टी मुख्यतः पाई जाती है। इसका ऑप्शन ए जो है वह सही है। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य 1975 में स्थापित किया गया था? किस वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना जो है 1975 में की गई थी उत्तर प्रदेश की? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, कतरनिया घाट वन्य जीव अभ्यारण्य की जो स्थापना है वह 1975 में हुई थी और यह स्थित है बहराइच जिले में, बहराइच बहराइच जिले में स्थित है कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य। तो इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है।
निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्रवाहित नहीं होती है? सोन, हिंडन, गंडक या शारदा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option B, sorry option C, Gandak नदी जो है यह उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती है, यह जो है बिहार और नेपाल में प्रवाहित होती है। तो इसका ऑप्शन जो है सी सही है। सोन नदी जो है यह आपके उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार में प्रवाहित होती है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। गंडक नदी जो है उत्तर प्रदेश राज्य में प्रवाहित नहीं होती है। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? गाजियाबाद, अलीगढ़, लखनऊ, वाराणसी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद जो है यह लखनऊ जिले में स्थित है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सोयाबीन की फसल मुख्यतः उगाई जाती है? पूर्वी क्षेत्र में, केंद्रीय क्षेत्र में, विंध्य क्षेत्र में या बुंदेलखंड क्षेत्र में? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, सोयाबीन की खेती जो है उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र के सभी जिलों में जो है मुख्य रूप से उगाई जाती है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। रानी लक्ष्मीबाई बांध उत्तर प्रदेश के किस नदी और किस जिले में स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन पढ़ लीजिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है यह बेतवा नदी पर ललितपुर जिले में जो है बनाया गया है और इसका निर्माण जो है वह उन्नीस सौ अट्ठावन में शुरू किया गया था, उन्नीस सौ अट्ठावन में। इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। दोस्तों, अगर आप यूपीपीसीएस प्री 2024 की कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारा यूपीपीसीएस प्री 2024 का क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। यह कोर्स आपको दोनों भाषाओं में मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं ले सकते हैं। इसमें आपको full study material, doubt clearance, test series, paid quiz सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। पेड कोर्स के लिए आप हमारे नंबर eight five six four double eight zero five three zero या seven five two three eight six double four double five पर जो है कॉल या व्हाट्सएप करके पेड कोर्स की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह पेड कोर्स आप हमारे स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के ऐप से भी परचेज कर सकते हैं। चौदह नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितने प्रतिशत है? तो यह जो है सात दशमलव तीन प्रतिशत है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है उत्तर प्रदेश देश का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। और जनसंख्या की बात करें तो जनसंख्या की दृष्टि से जो है यह देश में पहले स्थान पर है। इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है, सात दशमलव तीन प्रतिशत।
पंद्रह नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर निम्न में से किस हथकरघा उत्पादन केंद्र के लिए प्रसिद्ध है? खादी छपाई, साड़ी, चिकनकारी, जरी के कपड़े। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर जो है वह चिकनकारी के लिए प्रसिद्ध है। इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। दोस्तों आज की वीडियो समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।